हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Rumana's kitchen. Friends, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गूथे हुए आटे की LeftOver आटे की ज़बरदस्त सी recipe. हम इससे ऐसा ज़बरदस्त सा स्नैक तैयार करेंगे जो आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा, जो बहुत ही टेस्टी और यमी लगता है। और किसी को भी ये स्नैक सर्व करोगे तो किसी को पता भी नहीं चलेगा कि ये LeftOver आटे से हमने बनाया है और वो पूछेगा इसे कैसे बनाया। आइए तो झटपट से recipe देख लेते हैं। ये देखिए, मैंने सुबह रोटी बनाई थी, उसमें से थोड़ा आटा बच गया था, तो अभी शाम को मैं स्नैक रेडी कर रही हूँ। तो आइए झटपट से हम देख लेते हैं इसके लिए हमें क्या करना है। यहाँ पर मैंने एक प्याज ले ली है, उसको कट कर लिया है और चॉपर में डाल दिया है। और कैप्सिकम एक लिया था, उसे भी रफली चॉप कर लिया है, चॉपर में डाल दिया है। और ये है फ्रेंड्स मकाई के दाने। मकाई के दाने टोटली ऑप्शनल है और इसके अंदर आप जो भी वेजिटेबल्स चाहो वो सारी ऐड कर सकते हो। मैंने यहाँ पर मेरे पास जो अवेलेबल वेजिटेबल्स थी वो सारी मैंने ऐड कर दी है। इस पॉइंट पर आप ग्रीन चिली चाहो तो वो भी ऐड कर सकते हो, लेकिन मैंने वो ऐड नहीं की है। ये देखिए चॉपे चॉपर में बहुत ही अच्छा बारीक चॉप हो जाता है फ्रेंड्स, इसीलिए मैं ये चॉपर प्रीफर करती हूँ। ये चॉपर थोड़ी बड़ी साइज़ का आता है तो इसमें जितने भी वेजिटेबल आप डालो ये सारे एक साथ चॉप हो जाते हैं। अब क्या करना है, एक नैपकिन ले लेना है, रुमाल ले लेना है, उसमें भी जो हमने वेजिटेबल्स को चॉप करके रखा है बस वो डाल देना है। और इसका जो भी एक्सेस पानी है फ्रेंड्स वो सारा ड्रेन कर देना है, बिल्कुल निकाल देना है। और एकदम हमें ड्राई चाहिए प्याज, कैप्सिकम और जो मकाई लिए हमने वो एकदम ड्राई चाहिए हमें। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने आलू के पराठे बनाए थे सुबह, तो उसका पूरन बच गया था। इसके अंदर मैंने क्या किया था, एक आलू ले लिया था और सिंपल से मसाले मैंने डाले थे, हल्दी, नमक, मिर्ची, अमचूर पाउडर, बस ये जो हम आलू के पराठे बनाने में डालते हैं बस वही सिंपल मसाले डाले थे और बस वो बच गया था, तो उसी से मैं ये recipe बता रही हूँ आपको। और बस अभी हमने जो कट करके चॉपिंग करके वेजिटेबल रखी है वो डाल देनी है। यहाँ पर मैंने ऑरिगेनो थोड़ा डाल दिया है, इटालियन सीजनिंग थोड़ा डाल देना है और चिली फ्लेक्स डाल देना है। ये तीनों चीज़ें हमें थोड़ी थोड़ी करके डाल देनी है। अगर आप ग्रीन चिली डालना पसंद करते हो तो फिर ये चिली फ्लेक्स अवॉइड कर देना। और यहाँ पर मैंने थोड़ा नमक डाल दिया था स्वाद अनुसार और काली मिर्च का पाउडर डाल दिया था। और फ्रेंड्स ये है चीज़। चीज़ को हमें ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लेना है। इसमें चीज़ का फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त आता है, बहुत ही यम लगता है और बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। यहाँ पर मैंने टू टेबल स्पून के करीब चीज़ ऐड कर दी है, आप चाहो तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो। इसे बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। वेजिटेबल है, आलू का जो मिक्सचर है वो और जो चीज़ हमने ऐड की है वो, इन सारी चीज़ों को हमें बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। ये देखिए मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हमारे पास जो LeftOver आटा बचा है फ्रेंड्स, उसमें से एक बड़ी साइज़ की लोई ले लेनी है, उसको आटे में डिप करना है और बस हम जो रोटी बनाते हैं बस ऐसी ही सेम रोटी बनानी है, लेकिन ये थोड़ी पतली साइज़ में हम बनाएंगे और जितना हो सके इतनी बड़ी बनानी है फ्रेंड्स।
ये देखिए, मैं फटाफट से आपको बेल के दिखा देती हूँ कि हमें कितनी बड़ी बनानी है। आप देख सकते हो मैंने छोटी सी लोई ली थी, लेकिन मैंने बहुत ही बड़ी रोटी बना ली है। जितनी पतली रोटी बनाओगे इतना ही ये नाश्ता बहुत ही अच्छा प्रिपेयर होगा। और अब हमें क्या करना है, थोड़ा सी घी घी वाला मैंने ब्रश किया था और बस इसे स्प्रेड कर देना है। आप चाहो तो बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हो। और अभी हमने जो मिक्सचर रेडी किया है फ्रेंड्स, ज़बरदस्त सा, बस उसे हमें इसमें स्प्रेड कर देना है। हमें इतना स्प्रेड करना है, हमने जितनी रोटी बनाई है वो पूरी रोटी में ही सारा मिक्सचर आ जाना चाहिए। तो स्पैचुला की हेल्प से हमें बहुत ही अच्छे तरीके से इसको लगा लेना है। इसमें मैंने पूरा सारा ही हमारा मेरा जो मिक्सचर रेडी किया था वो सारा इसमें चला गया है। मतलब ये मैंने एक आलू ऐसे प्रिपेयर किया था फ्रेंड्स, एक आलू का मिक्सचर रह गया था, बस वो पूरा एक आलू का मिक्सचर ये पूरे रोल में आ गया है। स्पैचुला की हेल्प से बहुत ही अच्छी तरीके से हमें फैला देना है। और अब हमें क्या करना है, थोड़ा सी हमें आटा ले लेना है, गेहूँ का आटा, वो थोड़ा स्प्रिंकल कर देना है ताकि ये स्टिक ना हो जाए। और बस अब मैं वीडियो में दिखा रही हूँ, बस ऐसे ही हमें राउंड राउंड करते हुए एक बहुत ही अच्छा रोल प्रिपेयर कर लेना है फ्रेंड्स। ये देखिए रोल बहुत ही आसानी से बन जाता है, मैं वीडियो में दिखा रही हूँ, देखिए बहुत ही आसान तरीके से ये रोल प्रिपेयर हो जाता है। और इसे हाथों की हेल्प से बहुत ही अच्छी तरीके से प्रेस करते हुए रोल रोल करना है, तो ये रोल थोड़ा बड़ी साइज़ का भी हो जाएगा और इवनली हो जाएगा। ये देखिए मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से इवनली इसको स्प्रेड कर दिया है। और बस नाइफ़ ले लेनी है और हमें जितनी साइज़ का शेप चाहिए बस उतने कटिंग कर लेनी है। मैंने ये नॉर्मल साइज़ के ही कट किए हुए हैं। और आप देख सकते हो एक रोटी से कितने सारे हमारे स्नैक्स रेडी हो रहे हैं। अगर recipe आपको अच्छी लग रही है तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली मेम्बर्स में शेयर कीजिएगा। और मेरी चैनल पे आप नए हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। मैं डेली वीडियो पोस्ट करती हूँ। बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक कर देना ताकि आपको हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और देखिए हाथों में मैंने थोड़ा घी लगा लिया था और बस वीडियो में दिखा रही हूँ, बस इसे हल्के हाथों से इसे पुश करना है और बहुत ही अच्छा इसको टिक्की का शेप दे देना है। ये बहुत ही आसानी से टिक्की का शेप ले लेते हैं। और ये देखिए मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, फटाफट से अब मैं सारे टिक्कियाँ रेडी करके आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए सारी टिक्की हमारी रेडी हो चुकी है। यहाँ पर मैदा ले लिया है मैंने और इसमें पानी डाल देना है। पानी डालकर हम एक पतला सी स्लरी रेडी करेंगे। फ्रेंड्स देखिए पतली स्लरी रेडी हो चुकी है। और यहाँ पर मैंने ब्रेड क्रम्स ले लिए थे और ये ब्रेड क्रम्स में बहुत ही ज़बरदस्त सा ये स्नैक रेडी होता है। अभी हमें क्या करना है, हमने जो टिक्की बना के रेडी की है उसे डिप कर लेना है मैदे के घोल में और बस उसको डिप कर कर बहुत ही अच्छी तरीके से डिप कर लेना है। और बस हमने जो ब्रेड क्रम्स रखे हैं बस उसमें इसको कोटिंग कर लेना है। कोटिंग हमारी बहुत ही अच्छी तरीके से हो जानी चाहिए क्योंकि हम इसे डीप फ्राइंग करेंगे तो ये बिल्कुल भी छूटने नहीं चाहिए। कोटिंग हमारी बहुत ही अच्छी हो जानी चाहिए। ये देखिए एक और टिक्की मैं रेडी करके आपको दिखा देती हूँ। सबसे पहले हमें गोल में इसे डिप कर लेना है। डिप हमें बहुत ही अच्छी तरीके से करना है। फिर हमें ब्रेड क्रम्स में इसको कोट कर लेना है। ब्रेड क्रम्स में ये टिक्की डालकर उलट पुलट कर कर बहुत ही अच्छी तरीके से हमें इसको कोट कर लेना है।
ये देखिए बहुत ही आसान तरीके से कोट हो जाते हैं और ये रेसिपी बनाने में बिल्कुल टाइम भी नहीं लगता, पाँच से दस मिनट में ये फटाफट से रेसिपी रेडी हो जाती है। और ये देखिए सेकंड टिक्की भी मेरी रेडी हो चुकी है। इसी तरीके से मैं सारी टिक्की रेडी करके आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, सारी टिक्की रेडी हो चुकी है और कोई कह सकता है ये हमने LeftOver आटे से बनाई है। और अब हमें क्या करना है, तेल को बहुत ही अच्छी तरीके से गर्म कर लेना है। तेल बहुत ही अच्छी तरीके से गर्म हो जाए उसके बाद हमें ये सारी टिक्कियाँ प्लेस कर देनी है। यहाँ पर हमें ओवरलोडेड बिल्कुल नहीं करना, तो मैं पाँच से छः टिक्की इसमें ऐड करूँगी। टिक्की को गरम तेल में डालने के बाद उसे तुरंत ही हमें उलट पुलट नहीं करना है, वेट करना है दो पाँच मिनट के लिए। उसके बाद ही हमें इसको उलट पुलट कर कर गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेना है। ये देखिए हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है, लेकिन हमें डार्क गोल्डन ब्राउन कलर चाहिए ताकि ये ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची लगे। और अंदर से हमने चीज़ और वेजिटेबल्स ना किए तो अंदर से बहुत ही सॉफ्ट होगा और ऊपर से बहुत ही क्रंची। और ये देखिए उलट पुलट कर कर मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लिए हैं। और आप देख सकते हो कितने इजीली फ्राई हो चुके हैं और कितना ज़बरदस्ती कलर आ चुका है। देखते ही मुंह में पानी आ जाए, इतनी ज़बरदस्ती हमारा ये स्नैक बन के रेडी हुआ है। और ये देखिए सारे मैं ये टिक्की हमें निकाल लेती हूँ। बारिश की सीज़न चल रही है और हमें कुछ ना कुछ ऐसा चटपटा सी खाने का दिल ज़रूर करता है और सबके घर में आटा तो बच ही जाता है। और बस ये बचे हुए आटे से ज़बरदस्ती रेसिपी प्रिपेयर कीजिए, बहुत ही मज़ा आने वाला है, घर वालों को बहुत ही पसंद आने वाली है। और बस मैंने क्या किया है, हरी मिर्च ले ली थी चार, और बस इसे भी तेल में डाल दिया है और बस उसे फ्राई कर लिए। हरी मिर्च के साथ ये स्नैक बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही मस्त लगता है। और यहाँ पर मैंने केचप के साथ सर्व किया था। और आप चाहो तो ग्रीन चटनी या है इमली की चटनी, वो चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हो। ग्रीन चटनी या इमली की चटनी की रेसिपी देखना चाहते हो तो मैं आई बटन में दे दूंगी, आप चेक कर लेना।
और फ्रेंड्स ये टिक्की की आवाज़ सुनिए कितने क्रिस्पी और करारे हैं, देखिए।
और मैं तोड़ के भी दिखाती हूँ फ्रेंड्स, ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची और अंदर से इतने सॉफ्ट के मुंह में जाते ही घुल जाते हैं और किसी को पता भी नहीं चलेगा ये LeftOver आटे से बनाई है। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, दुआओं में याद रखना। Thank you for watching my video. अस्सलाम वालेकुम।